विचारणीय पहलू, हम केवल तीन शाखाओं को जानते हैं। जब हम बड़े हो रहे थे, विज्ञान, कला और वाणिज्य। उन्नीस सौ अठहत्तर में कॉलेजों की पाँच शाखाएँ थी, सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, केमिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हमारे भारत के स्कूल अट्ठारह सौ अट्ठावन से पहले पचास बहत्तर विभिन्न विद्या पढ़ा रहे थे। ब्रिटिश दूरदर्शी द्वारा भारतीय स्कूलों की व्यवस्था को नष्ट कर दिया गया था। इंग्लैंड में पहला स्कूल 1811 में खुला। उस समय भारत में सात लाख बत्तीस हजार भारतीय स्कूल थे। जाने हमारे स्कूल कैसे बंद हुए, भारतीय स्कूली शिक्षा का अंत कैसे हुआ। पहले आपको बता दें कि भारतीय संस्कृति में कौन-कौन से विषय पढ़ाए जाते थे। अधिकांश भारतीय स्कूलों में निम्नलिखित विषय पढ़ाए जाते थे। तो लीजिए सुनिए। अग्नि विद्या, धातु कर्म, वायु विद्या, पवन, जल विद्या, जल, अंतरिक्ष विद्या, अंतरिक्ष विज्ञान, पृथ्वी विद्या, पर्यावरण, सूर्य विद्या, सौर अध्ययन, चंद्र और लोक विद्या, चंद्र अध्ययन, मेघ विद्या, मौसम पूर्वानुमान, धातु ऊर्जा विद्या, बैटरी ऊर्जा, दिन और रात विद्या, सृष्टि विद्या, अंतरिक्ष अनुसंधान, खगोल विज्ञान, खगोल विज्ञान, भूगोल विद्या, भूगोल, काल विद्या, समय अध्ययन, भूगर्भ विद्या, भूविज्ञान और खनन, रत्न और धातु, रत्न और धातु, आकर्षण विद्या, गुरुत्वाकर्षण, प्रकाश विद्या, ऊर्जा, संचार विद्या, संचार, विमान विद्या, विमान, जलयान विद्या, जलयान, आज्ञा, अस्त्र, हथियार और गोला बारूद, जीव विज्ञान विद्या, जीव विज्ञान, प्राणी शास्त्र, वनस्पति विज्ञान, यज्ञ विद्या, सामग्री। ये वैज्ञानिक शिक्षा की बात है। अब बात करते हैं पेशेवर और तकनीकी विषयों की जो कवर किए गए थे। व्यापार विद्या, वाणिज्य, कृषि विद्या, कृषि, पशुपालन विद्या, पशुपालन, पक्षी पालन, पक्षी पालन, यान विद्या, यांत्रिकी, वाहन डिजाइनिंग, रतन का रत्न और आभूषण डिजाइनिंग, कुम्हार विद्या, मिट्टी के बर्तन, लघु धातु कर्म और लोहार, टक्कासो रंग विद्या, रंगाई, खटकवारी, रज्जू कर रसद, वास्तुकार विद्या, वास्तुकला, खाना बनाने की विद्या, खाना पकाने, वाहन विद्या, ड्राइविंग, जल मार्ग प्रबंधन, संकेतन, डेटा एंट्री, गौशाला प्रबंधन, पशुपालन, बागवानी, बागवानी, वन विद्या, वानिकी, सहयोगी, पैरामेडिक्स को कवर करते हुए। ये सारी शिक्षा स्कूल में ही सिखाई जाती थी। लेकिन समय के साथ जब स्कूल गायब हो गया तो इस ज्ञान को अंग्रेजों ने गायब कर दिया। इसकी शुरुआत मेकाले से हुई थी। आज मेकाले पद्धति से हमारे देश के युवाओं का भविष्य नष्ट किया जा रहा है। भारत में स्कूली संस्कृति का अंत कैसे हुआ? कॉन्वेंट शिक्षा की शुरुआत ने स्कूलों को बर्बाद कर दिया। भारतीय शिक्षा अधिनियम 1835, अठारह में संशोधित में बनाया गया था। इसे लॉर्ड मेकाले ने तैयार किया था। मेकाले ने यहाँ शिक्षा प्रणाली का सर्वेक्षण किया था, जबकि कई अंग्रेजों ने भारत की शिक्षा प्रणाली के बारे में अपनी रिपोर्ट दी थी। ब्रिटिश अधिकारियों में से एक जी डब्ल्यू लूथर, दूसरे थे थॉमस मुनरो, दोनों ने अलग अलग समय पर अलग अलग इलाकों का सर्वे किया था। उत्तर भारत उत्तर भारत का सर्वेक्षण करने वाले लूथर ने लिखा है कि यहाँ सत्तानवे प्रतिशत साक्षरता है और दक्षिण भारत दक्षिण भारत का सर्वेक्षण करने वाले मुनरो ने लिखा है कि यहाँ शत प्रतिशत साक्षरता है। मेकाले ने स्पष्ट रूप से कहा था कि यदि भारत का हमेशा के लिए गुलाम बनाना है तो इसकी स्वदेशी और संस्कृति शिक्षा प्रणाली को पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया जाना चाहिए और इसे अंग्रेजी शिक्षा प्रणाली में बदल दिया जाना चाहिए। और तभी भारतीय शारीरिक रूप से भारतीय होंगे, लेकिन मानसिक रूप से अंग्रेजी बन जाते हैं। जब वे कॉन्वेंट स्कूल या अंग्रेजी विश्वविद्यालय छोड़ देंगे तो वे अंग्रेजों के हित में काम करेंगे। मेकाले एक मुहावरा का प्रयोग कर रहा है। जिस प्रकार एक फसल बोने से पहले खेत को अच्छी तरह से जोता जाता है, उसी प्रकार उसे जोता कर अंग्रेजी शिक्षा प्रणाली में लाया जाना चाहिए। इसलिए उन्होंने सबसे पहले स्कूलों को अवैध घोषित किया, फिर उसने संस्कृत को अवैध घोषित कर दिया और स्कूलों में आग लगा दी, उसमें शिक्षकों को पीटा और जेल में डाल दिया। 1850 तक भारत में सात लाख बत्तीस हजार स्कूल और सात लाख पचास हजार गांव थे। मतलब लगभग हर गांव में एक स्कूल था और ये सभी स्कूल आज की भाषा में उच्च शिक्षा संस्थान हुआ करते थे। उन सब में अठारह प्रजा पढ़ाई जाती थी और ये स्कूल राजा के द्वारा नहीं बल्कि लोगों द्वारा एक साथ मिलकर चलाते थे। शिक्षा निःशुल्क दी जाती थी, स्कूलों को समाप्त कर दिया गया और अंग्रेजी शिक्षा को वैध करा दिया गया। और कलकत्ता में पहला कॉन्वेंट स्कूल खोला गया। उस समय इसे फ्री स्कूल कहा जाता था। इस कानून के तहत कलकत्ता विश्वविद्यालय, बॉम्बे विश्वविद्यालय और मद्रास विश्वविद्यालय बनाए गए। देश में आज भी गुलामी के तीन विश्वविद्यालय हैं। मेकाले ने अपने पिता को एक पत्र लिखा था। यह एक बहुत प्रसिद्ध पत्र है। इसमें वे लिखते हैं कि ये कॉन्वेंट स्कूल ऐसे बच्चों को बाहर लाएंगे जो भारतीयों की तरह दिखते हैं, लेकिन दिमाग से अंग्रेजी है और वे अपने देश के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं। उन्हें अपनी संस्कृति के बारे में कुछ भी पता नहीं होगा, उन्हें अपनी परंपराओं के बारे में कोई जानकारी नहीं होगी, वे अपने मुहावरों को नहीं जानेंगे। जब इस देश में ऐसे बच्चे होंगे, भले ही अंग्रेज चले जाएं, अंग्रेज इस देश को नहीं छोड़ेंगे। उस समय लिखे गए पत्र की सच्चाई आज भी हमारे देश में स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। देखिए, इस कृत्य में पैदा हुआ दुख, हम अपने आप को हीन महसूस करते हैं, जो अपनी भाषा बोलने और मातृभाषा से कटा हुआ समाज कभी फलता फूलता नहीं। और यही मेकाले की रणनीति थी। आज यहाँ का युवा भारत से ज़्यादा यूरोप के बारे में जानता है। भारतीय संस्कृति को इतना मस्त नहीं मानते, बल्कि पश्चिमी देश की नकल करते हैं। अफसोस की बात है, अब समय आ गया है कि हम सब जागृत हों और अपनी महान संस्कृति और विरासत को पुनः प्राप्त करें। महान संस्कृति और विरासत को पुनः प्राप्त करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। यह लेख हमें सीकर से पंडित मनोज पारिक वैदिक द्वारा प्रेषित किया गया है और इसे हमने हमारा स्वर देने का प्रयत्न किया गया है। आपका अपना Puran Mal Pareek, जवान भाई, जवान भाई, जवान भाई।